नमस्कार बच्चों, मैं Hari Sir एक बार फिर आप सभी बच्चों का chalo kadam badhaye चैनल पर स्वागत करता हूं। और बच्चों, मैं आपको यकीन दिलाता हूं, यदि आप कंटिन्यू मेरे साथ बने रहे तो मैं आपके लिए नए नए वीडियो अपलोड करता हूं और जिससे सीखकर आप दूसरे बच्चे को सिखा सकते हैं, खुद भी सीख सकते हैं और उसके बाद आप दूसरे बच्चे को सिखा सकते हैं। बच्चों, यदि मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे एक रेड बटन है सब्सक्राइब का, उसको सब्सक्राइब कीजिए। आप सब्सक्राइब कैसे कर सकते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया कि आपका एक जीमेल अकाउंट होना चाहिए, यानी जीमेल आईडी होनी चाहिए, तभी आप उसको सब्सक्राइब कर पाएंगे, लाइक कर पाएंगे, शेयर कर पाएंगे। ठीक है बच्चों, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर लिखा है मैंने पहले की तरह, two numbers are in the ratio five ratio three. Two numbers हैं जो रेशो दिए उनके five ratio three. If they differ by eighteen, यदि उनका जो डिफर है, डिफरेंस है, अंतर है, वो एटीन है, व्हाट आर द नंबर्स, वो नंबर्स क्या होंगे। ठीक है, अब हम इसको कर लेते हैं थोड़ा सा, देखिए ध्यान यहाँ मेरे साथ बने रहिए, वीडियो को आखिर तक देखिए, तभी आपको ये समझ में आएगा। अब देखिए रेशो इसमें गिवन है, तो ऐसी कंडीशन में हम इनको x मान लेते हैं। Let the number, let the numbers equal to, sorry, let the number five x and three x, ऐसे मान लेते हैं। ठीक है बच्चों, x मान लेते हैं रेशो वाले को। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, इसमें बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या करेंगे, इसमें लिखा डिफर, डिफरेंस, यानी इन दोनों का डिफरेंस, डिफरेंस कर दीजिए minus five x minus three x, इन दोनों का डिफरेंस कितना है, इक्वल लिखा एटीन, तो आप एटीन लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, बिल्कुल हो गया, इक्वेशन आ गई। अब five x minus three x, five x में से थ्री एक्स माइनस कर सकते हैं, दोनों के साथ एक्स लिखिए आप माइनस कर सकते हैं। ऐसी कंडीशन में फाइव एक्स में से थ्री एक्स माइनस करेंगे टू एक्स इक्वल एटीन। ठीक है बच्चों, इधर टू मल्टीप्लाई की फॉर्म में, इधर आकर डिवाइड की फॉर्म में आ गया, एक्स की वैल्यू आ गई एटीन बाई टू, टू से इसको डिवाइड कर दें, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, नाइन आ गई। ठीक है, ये नंबर नहीं आया बच्चों, अभी नंबर अब निकालते हैं। ठीक है, first number, first number, first number है अपना, फर्स्ट नंबर क्या था, फाइव एक्स, फाइव एक्स लिखेंगे, फाइव एक्स इक्वल फाइव मल्टीप्लाई, देखो बीच में कोई साइन नहीं तो मल्टीप्लाई, फाइव मल्टीप्लाई एक्स, एक्स की जगह एक्स की वैल्यू लिखेंगे नाइन, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। ठीक है बच्चों, एक तो नंबर आपका ये आ गया। सेकंड नंबर, सेकंड नंबर, सेकंड नंबर आपका क्या था, थ्री एक्स, ये लिख देता हूँ थ्री एक्स, यानी थ्री मल्टीप्लाई एक्स, एक्स की वैल्यू क्या आई है नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। ठीक है बच्चों, ये आपका सेकंड आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन सोल्व हो चुका है, बिल्कुल इजी था और मुझे उम्मीद है कि आपके समझ में जरूर आया होगा। फिर भी अगर समझ में ना आए तो कमेंट्स में जरूर लिखिए, हम उस कमी को पूरा करेंगे। आपके लिए अपलोड करते हैं बच्चों, गरीब बच्चों के लिए अपलोड करते हैं ताकि अपने देश को हम शिक्षित बना सकें, आगे ले जा सकें बच्चों। और मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इसमें से सीखकर आपके पड़ोस में, आपके स्कूल में जो कोई भी है जो कमज़ोर है, आप उसको सिखाएं और उसको बताएं। और तो फिर बच्चों मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी जब डबल प्रैक्टिस होगी, दो बार प्रैक्टिस करोगे, तीन बार करोगे, तो आप एक्सपर्ट हो जाएंगे मैथ के अंदर, खासकर इक्वेशन में जो मैं इक्वेशन बता रहा हूं। और जिन बच्चों को आप सिखा रहे हैं, जब उनको आने लगेगा तो उनके माँ बाप की दुआएं भी आपको मिलेंगी। दुआएं से बढ़कर इस दुनिया में कुछ नहीं है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखना, इसमें से सीखकर दूसरे बच्चे को ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।